जब भी आपने यात्रा की होगी तो अवश्य अपने मार्ग के आसपास कुछ रिक्स थान देखे होगी, कुछ खेट देखे होगी, कोई ना कोई भूमी का टुकड़ा अवश्य देखा होगा। कुछ थान ऐसे होते हैं जहां पेड़ लगे होते हैं, जहां माली बड़े प्रेम से उन्हें बोता है, उन्हें सीचता है, और कुछ थान ऐसे भी होते हैं जहां बिना माली के खरपतवार उग जाते हैं, कुछ अन्ने पौधे उग जाते हैं, माली द्वारा उगाए हमें ठंडी चाया देते हुमें फल देते है, इंधन के लिए लकडिया देते और बिना परिश्रम के उब्जदखर पतवार, यदि कुछ करते हैं, तो यह कि वो भूमी को बंजर बनाते हैं, हमारा मन भी रिक्त भूमी की भाती होता है। यदि अपने परिश्रम से उसमें सू विचारों के बीज डालोगे तो फल दायक विचार उपजेंगे और यदि उसे रिक्त छोड़ दिये तो खर पत्वार की भाती अनुपयोगी विचार आपके मन को अपना घर बना लेंगे आपके मन को मैला कर देंगे उसे बंजर कर देंगे अब निर्णय आपका है कि आपको सू विचार देने वाला मन चाहिए या कुन्था देने वाला